हेलो फ्रेंड, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब परिवार Y2 Study पर। आज साथियों इस विडियो में सीखेंगे हम दशमलव का भाग, यानी कि इंग्लिश में कहते हैं Decimal Division। तो देखिए साथियों, अगर आपको दशमलव का भाग देना नहीं आता तो आप लोग हमारे विडियो पर अंत तक बने रहना, क्योंकि साथियों देखिए इस विडियो को देखने के बाद आपको दशमलव का भाग देना आसानी से आने लगेगा। तो देखिए आज का पहला प्रश्न क्या दिया है। आज का पहला प्रश्न दिया है हमारे पास बावन दशमलव पाँच जीरो बटे दो दशमलव पाँच। देखिए साथियों, दशमलव के दाहिनी तरफ जो संख्या लिखी रहती है उसे हम एक एक कर गिनते हैं। जैसे देखिए इसे हम बावन दशमलव पचास नहीं पढ़ सकते, क्योंकि यह दशमलव का नियम है कि बावन दशमलव पाँच जीरो ही पढ़ेंगे। तो देखिए साथियों, अब इसका भाग हम कैसे देंगे। तो देखिए सबसे पहले क्या करेंगे साथियों, यहाँ पर हम गुणा लगाएंगे एक बटे एक से, क्योंकि साथियों देखिए सबका मालिक एक होता है, तो एक बटे एक करेंगे तो हमारे संख्या में कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो देखिए अब यहाँ पर क्या करेंगे, ऊपर देखेंगे साथियों की हमारे पास दाहिनी तरफ से कितने अंक बाद दशमलव है, दो अंक बाद दशमलव है। तो इसके विपरीत में यानी कि यहाँ पर हम दो जीरो बढ़ा लेंगे। उसके बाद देखिए साथियों नीचे हमारे दिया है दो दशमलव पाँच, यानी कि दाहिनी तरफ से एक अंक बाद दशमलव है, तो ऊपर यानी कि इसके विपरीत हम एक जीरो बढ़ा लेंगे। अब देखिए साथियों यह हो गया दस बटे सौ। अब आगे क्या करेंगे, आगे हम इसे एक जीरो से एक जीरो काट देंगे, उसके बाद दशमलव से दशमलव कट जाएगा, क्योंकि हमने दस बटे सौ से गुणा इसलिए किया था दोस्तों कि ताकि हमारा दशमलव हट जाए और यह एक साधारण भिन्न बन जाए। तो देखिए अब यहाँ पर हम लिख सकते हैं पाँच सौ यानी कि बावन सौ पचास बटे में पच्चीस और गुणा कर देंगे एक बटे दस से, क्योंकि यहाँ पर दस अभी बचा है। तो देखिए साथियों अब इसके बाद क्या करेंगे, इसके बाद हम इसे एक जीरो से एक जीरो फिर काट देंगे, तो यहाँ से एक जीरो से एक जीरो कट गया। तो यहाँ पर क्या बचा, यहाँ पर बचा हमारे पास पाँच सौ पच्चीस बटे में पच्चीस। अब देखिए इसे हम सबसे पहले पाँच काटेंगे तो यह कितनी बार जाएगा, पाँच, पाँच का पहाड़ा पाँच बार पढ़ेंगे तो पच्चीस होगा। अब फिर इसे पाँच काटेंगे तो पाँच के पाँच, यहाँ पर जीरो बढ़ाएंगे साथियों तभी हमारा दोनों संख्याओं को ले सकते हैं। तो यह हो गया पचम पच्चीस। अब फिर पाँच कट जाएगा तो यह हो गया पाँच दूनी दस, पाँच इक्के पाँच, यानी कि यह हो गया इक्कीस हमारा सही उत्तर, यानी कि राइट आंसर दोस्तों। तो फिर चलिए दोस्तों, आपको यह प्रश्न अच्छे समझ में आ गया है तो कृपया करके हमारे विडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिए। तो फिर चलिए अब देखते हैं अगले प्रश्न को।
तो देखिए साथियों, अगला प्रश्न क्या दिया है? अगला प्रश्न हमारा दिया है छः दशमलव दो पाँच बटे में पाँच। तो देखिए छः दशमलव दो पाँच में भाग देना है हमें पाँच से। तो इसके लिए सबसे पहले हमने क्या सिखाया था आपको? सबसे पहले दोस्तों हम ऊपर और नीचे गुणा करेंगे एक से, क्योंकि एक से गुणा करने पर मान में यानी कि इन संख्याओं में कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अब इसके बाद देखेंगे कि ऊपर कितने अंक बाद दशमलव है। यहाँ पर ऊपर देखिए साथियों दो अंक बाद दशमलव है, तो यहाँ पर हम नीचे दो जीरो बढ़ा देंगे। उसके बाद देखेंगे दोस्तों इस साइड यानी कि हर में कितना अंक बाद दशमलव है, तो यहाँ पर कोई दशमलव नहीं लगा है तो एक को हम वैसे रहने देंगे। अब देखिए साथियों इसके बाद यहाँ से हमारा दशमलव हट गया, तो यहाँ पर क्या बचा, छः सौ पच्चीस बटे में पाँच गुणा एक बटे सौ। अब देखिए पाँच से हमारा छः सौ पच्चीस आसानी से कट जाएगा, तो पाँच काटेंगे तो पाँच एक के पाँच, यहाँ पर एक बचा यह हो गया बारह, पाँच दूनी दस, फिर यहाँ पर दो बचा यह हो गया पच्चीस, पचम पच्चीस। तो देखिए साथियों यहाँ से हो गया हमारे पास एक सौ पच्चीस बटे में सौ, क्योंकि एक सौ पच्चीस का गुणा एक में लगाएंगे तो एक सौ पच्चीस होगा और नीचे कुछ नहीं है सिर्फ सौ बचा है तो सौ को हम यहाँ पर लिख देंगे। अब देखिए साथियों अगर नीचे हमारे पास दो जीरो बचा रहे तो ऊपर हम दो अंक बाद यानी कि दाहिनी तरफ से दो अंक बाद दशमलव चिपका देते हैं। तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं एक दशमलव दो पाँच और यही हमारा सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों, यानी कि राइट आंसर हो जाएगा। तो फिर चलिए दोस्तों आपको यह भी प्रश्न अच्छे समझ में आ गया होगा। अब हम आज का आखिरी प्रश्न देख लेते हैं। तो देखिए साथियों आज का आखिरी प्रश्न क्या दिया है, आज का आखिरी प्रश्न दिया है पाँच दशमलव पाँच पाँच बटे दो दशमलव पाँच, यानी कि पाँच दशमलव पाँच पाँच में भाग लगाना है दो दशमलव पाँच से। तो देखिए दोस्तों इसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पर गुणा करेंगे एक बटे एक से, क्योंकि एक का गुणा किसी भी संख्या में करेंगे तो वही प्राप्त होगा। तो इसके बाद अब क्या करेंगे, इसके बाद हम देखेंगे कि ऊपर हमारे पास कितने अंक बाद दशमलव लगा है, यानी कि दाहिनी तरफ से। तो यहाँ पर एक अंक और दो अंक, दो अंक बाद दशमलव लगा है साथियों, तो नीचे हम दो जीरो बढ़ा देंगे। उसके बाद देखेंगे कि नीचे कितने अंक बाद दशमलव लगा है, यानी कि हर में, तो यहाँ पर एक अंक बाद दशमलव लगा है, तो यहाँ पर ऊपर हम एक जीरो बढ़ा देंगे। अब देखिए दोस्तों इसके बाद क्या करेंगे, यहाँ से हमारा दशमलव हट जाएगा, तो यहाँ पर बचेगा पाँच पाँच पाँच, यानी कि पाँच सौ पचपन बटे में पच्चीस और गुणे में दस बटे सौ। अब देखिए साथियों, यहाँ से हमारा जीरो से जीरो कट जाएगा, यहाँ से एक जीरो से एक जीरो हम आसानी से काट सकते हैं। अब देखिए, अगर नीचे यानी कि हर में अगर आपको दस, सौ या फिर दस का मल्टीप्लाई दिखाई दे तो उसे हम वैसे ही रहने देते हैं, उसमें हम कोई छेड़खानी नहीं करेंगे क्योंकि हमें भाग देने में आसानी हो जाएगी। तो देखिए, पाँच से इसे काटेंगे तो पाँच अचम पच्चीस, यानी कि पाँच का पहाड़ा पाँच बार पढ़ेंगे तो पच्चीस होगा। अब इसे पाँच काटेंगे तो पाँच इक्के पाँच, पाँच इक्के पाँच, पाँच इक्के पाँच। तो देखिए साथियों, यहाँ से क्या बचा, यहाँ पर हमारे पास मिला एक एक एक, यानी कि एक सौ ग्यारह बटे पाँच गुणे में एक बटे दस। अब देखिए साथियों, पाँच से भाग देंगे एक सौ ग्यारह में, तो यहाँ पर पाँच से एक सौ ग्यारह में भाग दे देते हैं तो यह जाएगा हमारे पास पाँच दूनी दस, तो यहाँ पर हो गया दस, ग्यारह में दस को माइनस करेंगे तो एक बचेगा, फिर यहाँ से एक उतारेंगे, फिर पाँच दूनी दस, तो यहाँ से फिर हमारे पास एक बचेगा दोस्तों। उसके बाद यहाँ पर हम दशमलव बढ़ाएंगे और यहाँ पर जीरो बढ़ा लेंगे, फिर पाँच से भाग देंगे तो पाँच दूनी दस, यानी कि पूरी तरीके से कट गया। अब यहाँ पर देखिए साथियों, हमारे पास भागफल में क्या आया, बाईस दशमलव दो। तो इसे हम क्या लिखेंगे, यहाँ पर लिख लेते हैं हम बाईस दशमलव दो और बटे में दस, क्योंकि यहाँ पर दस का गुणा हो जाएगा। तो देखिए अब यहाँ पर देखिए दोस्तों, यहाँ पर दशमलव हटाने के लिए यानी कि नीचे हमारे पास एक जीरो ज़्यादा है तो यह दशमलव हमारा एक अंक बाईं तरफ खिसक जाएगा। जैसा कि यहाँ पर हमने देखिए, यहाँ पर जितने अंक बाद दशमलव होता था उतने जीरो हम यहाँ पर बढ़ाते थे, उसी प्रकार से नीचे जितने अंक बाद दशमलव है उतना यहाँ पर अंक दशमलव खिसक जाएगा। तो देखिए यहाँ पर इसका उत्तर हो जाएगा दो दशमलव दो दो, यानी कि यही हमारा करेक्ट उत्तर होगा, यानी कि फाइनल आंसर हो जाएगा साथियों। तो फिर चलिए दोस्तों, मैं आशा करता हूँ कि आपको दशमलव का भाग अच्छे समझ में आ गया होगा। अब हम मिलते हैं अगले क्लास में इससे भी महत्वपूर्ण टॉपिक के साथ। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।